हेलो दोस्तों, exam preparation में एक बार फिर से मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। UPPSC R O R O 2023 की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए आप इस चैनल से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। जैसा कि इस चैनल पर लगातार previous year question paper की सीरीज चल रही है और उसके साथ साथ आपके जो सब्जेक्ट्स हैं वो topic wise complete किए जा रहे हैं। तो आज जो हम लोग कवर कर रहे हैं, वैसे भी हम लोग पहले से ही Geography के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, हम लोग इसको कंप्लीट करने वाले हैं, फिर इसके आगे हम दूसरा subject पिक करेंगे। तो Geography के लिए आप लोग देख रहे हैं कि लगातार मैं क्वेश्चंस करवा रही हूँ और आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे, जो पिछले क्वेश्चन हो गए थे उन्हीं से आगे कंटिन्यू करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो जिन्होंने भी पिछले वीडियो नहीं देखे हैं वो पिछले वीडियो ज़रूर देख लें, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कराए जा चुके हैं। और आज का एटी फर्स्ट क्वेश्चन है, नीली क्रांति निम्न में से किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन ए दिया गया है खाद्यान्न से, ऑप्शन बी है तिलहन से, या ऑप्शन सी है मछली उत्पादन से, ऑप्शन डी दिया गया है दुग्ध उत्पादन से। तो नीली क्रांति आप याद रखिए मछली उत्पादन से है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नीली क्रांति या फिर ब्लू रिवॉल्यूशन किससे है? मछली उत्पादन से रिलेटेड है। अगला प्रश्न है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए है सतलज, ऑप्शन बी है झेलम, ऑप्शन सी है रावी और ऑप्शन डी है व्यास। तो तुलबुल परियोजना आपको याद रखना है झेलम पर बनी हुई है ये परियोजना, ठीक है। तो झेलम पर, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। अब कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं और इनमें से बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट है, रिहंद सोन नदी की एक सहायक नदी पर है। दूसरा स्टेटमेंट है, हीराकुंड जो बांध है ये महानदी पर है। तीसरा है, तुंगभद्रा परियोजना आंध्र प्रदेश एवं कर्नाटक का संयुक्त उपक्रम है। और फिर बताया गया जो मैथन बांध है ये दामोदर नदी की एक सहायक नदी पर बना हुआ है, जो जो उसकी सहायक नदी है उसका नाम है बराकर। तो ये जो सारे स्टेटमेंट दिए गए हैं ये सारे के सारे सही हैं। देखिए जो रिहंद बांध है ये सोन नदी की सहायक नदी है रिहंद, उसी पर बना हुआ है, इसका नाम है रिहंद बांध। अब जो ये हीराकुंड बांध है ये महानदी पर है। तुंगभद्रा जो परियोजना है ये आंध्र प्रदेश और जो कर्नाटक, इन दोनों का संयुक्त उपक्रम है। और ये जो मैथन बांध है ये दामोदर नदी की सहायक नदी है बराकर, इस पर बना हुआ है मैथन डैम। तो चारों स्टेटमेंट आपके करेक्ट होते हैं, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित नगरों में से किसमें देश का प्रथम कृत्रिम रबड़ संयंत्र लगाया गया है? ऑप्शन ए पानीपत है, ऑप्शन बी सोनीपत है, ऑप्शन सी चंडीगढ़ है या फिर ऑप्शन डी लखनऊ है। और इसका सही उत्तर हो जाएगा ए, पानीपत में प्रथम कृत्रिम रबड़ संयंत्र लगाया गया है। बड़ी तेल शोधनशाला है, अब ये पूछा गया कहाँ पर है। पहला ऑप्शन जामनगर दिया गया है, दूसरा ऑप्शन आपको पारादीप दिया गया है, थर्ड में डिगबोई दिया गया है और लास्ट में तातीपाका दिया गया है। तो याद रखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जामनगर में भारत की सबसे बड़ी तेल शोधनशाला स्थित है। सिक्स्थ क्वेश्चन में देखते हैं, इसमें पहली लिस्ट दी गई है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना होगा। और इसमें देखते हैं जो सबसे पहली सूची है उसमें खनन क्षेत्र दिए गए हैं और उसके साथ साथ उसके सामने खनिज दिए गए हैं।
गुरु महिसानी पहला क्षेत्र है, दूसरा तलचीर है, थर्ड है जादूगुड़ा और फोर्थ है जावर। अब इससे रिलेटेड देखिए खनिज दिए गए हैं, जैसे कि जस्ता, यूरेनियम, लौह अयस्क और कोयला। तो जो गुरु महिसानी क्षेत्र है ये लौह अयस्क के लिए फेमस है। दूसरा है तलचीर, ये कोयला के लिए, इसको याद कर लीजिए। जादूगुड़ा याद कीजिए यूरो, यूरेनियम के लिए और जावर जस्ता। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए का थर्ड और बी का फोर्थ है, ठीक है, सी का सेकंड है और डी का फर्स्ट है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की लंबवत संरचना में सबसे निचली सतह कौन सी होती है? अब आपको ऑप्शन दिए गए, option A stratosphere, option B है मीजोस्फीयर, ऑप्शन सी है ट्रोपोस्फीयर, ऑप्शन डी है थर्मोस्फीयर। देखिए जो पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर बढ़ेंगे जो वायुमंडल की संरचना है वो बढ़ने पे ऐसे आप इन सतह को देखेंगे नीचे से ऊपर की ओर जाते हुए। तो आपसे प्रश्न में पूछा गया जब लंबवत संरचना की बात की जाए तो सबसे निचली सतह, मतलब ये जो पहली सतह है इसका नाम क्या है, उसके बाद ये होती है सेकंड, थर्ड, ऐसे करके। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, ट्रोपोस्फीयर। पहली वाली का नाम है ट्रोपोस्फीयर अर्थात क्षोभ मंडल। जो स्ट्रेटोस्फीयर है ये सेकंड है, ये समताप मंडल कहते हैं और यहीं पर जो ओजोन लेयर है वो भी पाई जाती है। तो ये हो गई स्ट्रेटोस्फीयर, उसके बाद मीजोस्फीयर आती है, फिर थर्मोस्फीयर, आयनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। तो इस तरीके से आपको वायुमंडल की लंबवत संरचना को याद रखना है। यहाँ पर आंसर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देश दिया गया है एक लिस्ट में और दूसरी साइड आपको लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्र दिए गए हैं। पहली जो लिस्ट है देश की उसमें कजाकिस्तान है, यूक्रेन है, जर्मनी है और फ्रांस है। अब इनसे रिलेटेड लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्र है और बताना कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, जैसे कि कारागंडा दिया गया है, क्रिवाय राग दिया गया है, नॉर्मंडी और पिरेनीज। तो यहाँ पर जो कजाकिस्तान है वो कारागंडा से रिलेटेड है, ये करेक्ट है। यूक्रेन का क्रियावराग है, जर्मनी यहाँ पर करेक्टली मैच नहीं है, यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, और फ्रांस पिरेनीज। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ओके, लिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है, मतलब अभी तक था कौन सा सुमेलित नहीं है, और यही चीज़ ध्यान देनी है आपको पेपर में नहीं और सही कौन सा है, इसमें हम लोग जल्दबाजी कर देते हैं और प्रश्न गलत हो जाते हैं। तो दिया गया है लॉरेन औद्योगिक प्रदेश इटली में, रूर औद्योगिक प्रदेश जर्मनी में, ब्रिस्टल औद्योगिक प्रदेश फ्रांस में और सैक्सोनी औद्योगिक प्रदेश यूनाइटेड किंगडम में। गलत दिए गए हैं ये तीन के तीन, एक सही है इसमें। रूर औद्योगिक प्रदेश कहाँ है? जर्मनी में स्थित है। अब अगले प्रश्न की बात करते हैं, निम्नलिखित देशों में कौन अफ्रीका के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है? ठीक है, इसमें ऑप्शन ए गैबन दिया गया है, ऑप्शन बी बोत्सवाना दिया गया, ऑप्शन सी लाइबेरिया है और ऑप्शन डी अंगोला है। तो यहाँ पर वेस्टर्न साइड पे बोत्सवाना नहीं है, उसके अलावा ये सारे पश्चिमी तट पर आ, मतलब ये बोत्सवाना जो पश्चिमी तट पर नहीं स्थित है, बाकी सब पश्चिमी तट पे आपको मिल जाएंगे वेस्टर्न कोस्ट पे। तो ये नाइनटीथ क्वेश्चन हो गया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगले प्रश्न में दिया गया निम्नलिखित में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है? अब इनमें जो ऑप्शन दिए गए इनके अकॉर्डिंग आपको देखना है। महानंदा है, सेकंड ऑप्शन में सोन है, थर्ड ऑप्शन में रामगंगा है और लास्ट ऑप्शन में गंडक दी गई है। तो जल ग्रहण क्षेत्र आप देखेंगे इनमें से सोन का सबसे ज़्यादा है जो ऑप्शन दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलमपुझा बांध किस नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन ए है भरतपुझा, ऑप्शन बी है कोरापुझा, ऑप्शन सी है मलमपुझा या फिर पंबा। और इसका सही उत्तर हो जाएगा मलमपुझा। अगला प्रश्न है, चेरुथानी बांध किस नदी पर अवस्थित है? ऑप्शन ए है पेरियार, ऑप्शन बी है पंपार, ऑप्शन सी है भवानी, ऑप्शन डी है काबिनी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पेरियार। देखिए इस तरीके के प्रश्न आपसे पूछे गए हैं तो इसी लेवल के आपको प्रश्न प्रिपेयर करके रखने हैं, ठीक है। बढ़िए, बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकूट जलप्रपात स्थित है। ऑप्शन ए दिया गया चित्रकूट में, ऑप्शन बी बस्तर में या ऑप्शन सी जबलपुर में, ऑप्शन डी है बांदा में। देखिए यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि अगर चित्रकूट दिया है तो चित्रकूट आंसर होना चाहिए, बट ये है कहाँ पे? बस्तर में है, इसीलिए इसको आपको प्रिपेयर कराया जा रहा है। फिर अगला प्रश्न है, पश्चिमी घाट के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। जो वेस्टर्न घाट है या फिर पश्चिमी घाट है, पहला स्टेटमेंट दिया गया है यह भ्रंशोथ पर्वत का उदाहरण है, मतलब यह एक भ्रंशोथ पर्वत है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है, इसका पूर्वी ढाल क्रमशः नीचे की ओर नीचे नीचा होता हुआ पठार है। और फिर थर्ड स्टेटमेंट है, इसका उत्तरी खंड लावा या बेसाल्ट से आच्छादित है। तो अब देखिए जो वेस्टर्न घाट है या पश्चिमी घाट है, इसके लिए तीनों स्टेटमेंट आपके करेक्ट दिए गए हैं। या भ्रंशोथ पर्वत है, ठीक है, और इसका जो पूर्वी ढाल है क्रमशः नीचा होता हुआ पठार है। अच्छा देखेंगे आप जब ये पेनिनसुलर प्लेट्यू है तो यहाँ पर जो वेस्टर्न घाट वाला रीजन है ये ऊपर उठा हुआ है, इसके बाद आप देखेंगे इसका रीजन ऐसे नीचे होता जाएगा, तो ऐसा पठार है ये। और जो इसका उत्तरी खंड है वो लावा बेसाल्ट से, ये वाला क्षेत्र बताया जा रहा है लावा बेसाल्ट से आच्छादित है, क्योंकि ये क्या है, गोंडवाना लैंड का पार्ट है। जब ये आगे आकर के जब टूटा और विखंडित होकर के जुड़ने की प्रक्रिया हुई तो विखंडित होने की वजह से इससे उद्गार हुआ, जो लावा बाहर आया, मैग्मा बाहर निकला, वही जमा और उसके जमने के कारण बहुत समय से रूपांतरित होते हुए यहाँ पर बेसाल्ट से इसका आच्छादन हो गया। तो यहाँ पर तीनों ही स्टेटमेंट आपको करेक्ट दिए गए हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस फसल की रोपाई की जाती है? सरसों, धान, गेहूं या मक्का? आई थिंक इस क्वेश्चन का आंसर सभी बच्चों को पता होगा कि धान की रोपाई की जाती है, बाकी सब की बुआई होती है। तो धान की रोपाई होती है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अपना अगला प्रश्न, सिंगरौली लघु जल विद्युत परियोजना अवस्थित है। ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है छत्तीसगढ़ या फिर ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। और इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। सिंगरौली लघु जल विद्युत परियोजना यूपी में है। नाइन्टी एथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिर्च और इलायची का उत्पादन होता है?
अब काली मिर्च के साथ इलायची भी दे दी गई है तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर दोनों का उत्पादन सेम राज्य में ही है। पहला ऑप्शन है असम, दूसरा है जम्मू और कश्मीर, थर्ड है हिमाचल प्रदेश और फोर्थ है केरल। और इसका सही उत्तर है केरल, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सोना कोलार में दिया गया है, कोयला के लिए जो है वो झरिया दिया गया है, लौह अयस्क के लिए गुंटूर दिया गया और हीरा की जो खान है पन्ना दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, तो लौह अयस्क गलत दिया गया गुंटूर में, बाकी सारे सही हैं। सोना के लिए कोलार, कोयला के लिए झरिया और हीरा के लिए पन्ना। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन है, कथन और कारण दिए गए हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या कथन दिया गया है। चीनी उद्योग दक्षिण भारत में अधिक विकसित है। अब इसका कारण दिया गया है क्योंकि गन्ने की रस की मात्रा दक्षिणी राज्यों में अधिक होती है। अब इसमें बताना है कथन सही है, आ, मतलब ए जो ऑप्शन दिया गया है ए तथा आर दोनों सही हैं और ए सही स्पष्टीकरण, ए का सही स्पष्टीकरण आर है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा है ए तथा आर दोनों सही किंतु ए का सही स्पष्टीकरण आर नहीं है। सी ऑप्शन में ए सही है किंतु आर गलत है और ऑप्शन डी में ए गलत है किंतु आर सही है। तो देखिए जो चीनी उद्योग है वो दक्षिण भारत में अधिक विकसित है, ये सही दिया गया है क्योंकि गन्ने की प्रति हेक्टेयर पैदावार तथा गन्ने में रस की मात्रा दक्षिण राज्यों में अधिक होती है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अब बहुत से बच्चे इसमें इसलिए गलत करेंगे कि वो लोग उत्तर प्रदेश को समझ लेंगे। देखिए जो चीनी उद्योग है उत्तर प्रदेश में भी विकसित है, लेकिन यहाँ पर जो गन्ने की प्रति हेक्टेयर पैदावार है वो दक्षिणी राज्यों के कंपेयर में कम है। यहाँ पर जो रस होता है गन्ने में वो भी उनके कंपेयर में कम है। यहाँ पर ज़्यादा क्षेत्रफल में इसका किया जाता है, इसका उत्पादन किया जाता है, तो ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो इस सीरीज़ के हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए टोटल हंड्रेड क्वेश्चन, ये Geography के ही कंप्लीट हुए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम अगला subject भी लेंगे। इसी तरह के और वीडियो के लिए जुड़े रहिए exam preparation से, और जो मॉर्निंग वाली जो डे में क्लास आ रही है एक बजे की और रात को नौ बजे जो प्रैक्टिस सेट चल रहा है, इनको ज़रूर सॉल्व करते रहें। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।